नमस्कार, आप देख रहे हैं dtv bharat, मैं हूं आपके साथ शर्मिला चौहान। होली का त्योहार यानी रंगों का पवित्र त्योहार आ चुका है और इसको लेकर वार्ड नंबर 29 की पार्षद यानी वार्ड पार्षद की उम्मीदवार रेणु कुमारी ने तमाम प्रदेशवासियों को, लखीसराय के वासियों को हार्दिक बधाई दी है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा है, लखीसराय के संवाददाता सरफराज आलम से बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि यदि वार्ड पार्षद बनती हूं तो पार्षद बनकर नगर के जितने भी अधूरे काम हैं उन अधूरे कामों को तेज गति से पूरा करवाने का काम करूंगी। जरा सुनिए रेणु कुमारी से यह खास बातचीत dtv bharat के संवाददाता सरफराज आलम के साथ।
रंगों का त्योहार होली की दस्तक हो चुकी है। होली मुंह बाएं खड़ा है और आम जनता हो या जनप्रतिनिधि, सभी लोग होली के रंगों में रंगे नजर आ रहे हैं और बधाइयों का तांता भी लगा हुआ है। इसी कड़ी में dtv bharat की टीम अभी पहुंची है। ये लखीसराय नगर परिषद क्षेत्र का वार्ड संख्या 29 का इलाका है और हमारे साथ नारी शक्ति की प्रतीक के रूप में चर्चित रेणु कुमारी वार्ड संख्या 29 की वार्ड आयुक्त हैं। मैडम, बिहार और देश का उभरता टीवी चैनल dtv bharat में आपका स्वागत है। आप जनप्रतिनिधि हैं, वार्ड नंबर संख्या 29 को विकास के मामले में जो आपने बीते 5 वर्षों में जो गति दिया है, इसको लेकर आप होली के अवसर पर जनता से क्या अपील करना चाहती हैं, क्या शुभकामना देना चाहती हैं?
मैं जनता से बस इतना कहना चाहती हूँ कि कोविड के नज़र को देखते हुए सभी अपनी डिस्टेंस बनाए रखें और होली का त्यौहार बहुत ही खुशी से मनाएं। और सभी नगरवासियों से मेरा अथी है कि, कि होली, होली, ईद और रामनवमी के शुभकामनाएं सभी नगरवासियों को मेरे तरफ से।
आप चर्चित महिला हैं, चाहे छठ का त्योहार हो, चाहे कोरोना का मामला हो, आप समाज में आपकी अहम भूमिका रही है। आप जिस कदर लोगों का सहयोग और मदद आपने किया है और यह होली का पावन मौका है, आप लोगों से और क्या संदेश देना चाहती हैं, क्या अपील करना चाहती हैं, किस तरह का होली लोग मनाएं?
होली बस यही मनाएं कि अपने बाल बच्चों को थोड़ा सुरक्षित रखें, क्योंकि कोविड अभी गया नहीं है, कोविड तो बना हुआ है, बस डिस्टेंस बना के रखें और खुशी से अपना होली त्यौहार मनाएं।
विधि व्यवस्था के मामले में जिला प्रशासन की भी अहम भूमिका होती है, तो आप एक जनप्रतिनिधि के हैसियत से जिला प्रशासन, पुलिस प्रशासन से आपका क्या अपील होगा होली के मौके पर?
पुलिस प्रशासन से यही अपील होगा कि वो सभी को जरा देखें, कहीं दंगा फसाद ना हो, बस यही हम कहना चाहेंगे।
तो ये थी रेणु कुमारी, नारी शक्ति के प्रतीक के रूप में वार्ड संख्या उनतीस में ये पर्च चर्चित हैं। और ये छठ का मौका हो या और अन्य मौका हो, चाहे किसी भी आपदा विपदा का मौका हो, ये जनता का सहयोग में हमेशा खड़ी रहती हैं, कदम ताल करते रहती हैं। और इन्होंने वार्ड संख्या 29 की वार्ड आयुक्त के हैसियत से होली की ढेर सारी शुभकामनाएं अपने जनता को, हर अपने मतदाता को दी है। और ये भी बताते चलूं कि कुछ ही दिनों में नगर परिषद का चुनाव भी खड़ा है और रेणु कुमारी पूरे दमखम से चुनावी समर में भी कूदने के लिए तैयार है। होली के ढेर सारी शुभकामनाओं के साथ सरफराज आलम, dtv Bharat, लखीसराय।